नमस्कार, मैं हूं Ashutosh और आप देख रहे हैं satya hindi dot com. Satya Hindi dot com में खास कार्यक्रम Ashutosh ki baat में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ खास मेहमान हैं, हमारे साथ है कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता और एक जमाने में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री रहे HARISH RAWAT जी। आपका बहुत बहुत स्वागत HARISH RAWAT जी। HARISH RAWAT जी, अ, सबसे पहले तो ये जो महाराष्ट्र के अंदर जो हुआ, क्या आपको इस बात की उम्मीद थी कि महाराष्ट्र में ऐसा कुछ होगा और आपकी अपनी जो सरकार थी महाविकास आघाड़ी की उस तरीके से चली जाएगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी केंद्र में प्रभावी हो, उनकी सरकार हो, और इसमें विपक्ष की कोई सरकार, वो भी जहां, अ, महाराष्ट्र जैसा प्रयोग है, वो सरकार सुरक्षित रह जाए, ये कैसे संभव है? आपके सामने मैं बैठा हुआ हूँ, अ, हमारी चलती हुई सरकार को ख-, अ, भंग करने के लिए राष्ट्रपति शासन से लेकर के क्या-क्या कदम नहीं उठाए गए, हमने सब कुछ झेला।
हम्म।
और ये अरुणाचल से सिलसिला चला था और देश में अब बॉम्बे पता नहीं और कहाँ मुकाम होगा।
जी।
देखिए, आ, Ashutosh जी, आप तो इतने पुराने जर्नलिस्ट हैं कि आप नाड़ी वैद्य हैं देश की राजनीति के। भारतीय जनता पार्टी किसी भी विपक्षी सरकार को, किसी भी सशक्त प्रभावी विपक्षी को सहन करने को तैयारी नहीं है, उसको स-, उनमें वो सहनशीलता नहीं है, उनका डी-, उनका डीएनए वो सहनशीलता उनको नहीं देता है, वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। महाराष्ट्र के अंदर एक प्रयोग हुआ और उस प्रयोग में कांग्रेस ने और, अ, हमारी सहोदरी समझ लीजिए, हम जो है एनसीपी ने मिल करके शिवसेना का साथ दिया, तो भाजपा को वो सहन नहीं हुआ। वो तो इतने दिनों तक भी शायद इसलिए कसमसाए रहे, शुरू में भी एक बार कोशिश की थी, इसलिए कसमसाए रहे कि लोग ये कहेंगे देखो जो इनका साथी था बाल ठाकरे, जिनके, जिनको ये बिल्कुल अपना गुरु मान करके चलते थे, ये वो उसके पुत्र की सरकार इनसे बर्दाश्त नहीं हुई।
जी।
और अनंतोगत्वा जब इनकी सहनशीलता की पराकाष्ठा हो गई तो इन्होंने कुछ न कुछ सब लगाया। और जब इनके पास ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई जैसे स्पेशलिस्ट हैं, तो हम महाराष्ट्र के अंदर तो सरकार को जब चाहते ये गिरा देते, क्योंकि वहाँ जानते हैं आप, जो वहाँ की विधायिका है उसका स्वरूप किस तरीके के, का बना हुआ है, और उसमें जो है ये तीनों, जो इनके सहयोगी हैं सीबीआई आदि, ये सबसे प्रभावी हो जाते हैं।
जी।
और अनंतोगत्वा इन्होंने जो है लोकतंत्र को, लोकतंत्र की एक प्रकार से मैं कहूँगा कि ये हत्या है, एक बार लोकतंत्र फिर मारा गया है।
बट हरीश जी, जो शिवसेना के अगर अपने ही विधायकों को संभाल के नहीं रख पाई और दो तिहाई से ज्यादा बहुमत शिवसेना उद्धव ठाकरे को छोड़ के कहीं और जा रहे हैं, तो उसमें आप ईडी को कैसे जिम्मेदार ठहरा सकते हैं? दो चार विधायक जाते तो समझ में आता, एक तिहाई विधायक जाते तो समझ में आता। ऐसा लग रहा है जैसे पचपन में से चालीस विधायक तोड़ के चले गए, तो सब तो ईडी से डर के नहीं गए होंगे।
देखिए, यदि नाराजगी होती, बिल्कुल मैं आपके तर्क से सहमत हूँ, यदि नाराजगी होती शिवसेना से, उसके नेतृत्व से, ये संख्या चार पांच दो चार कि मैं मैं बना, मुझको अधिकार नहीं दिए या दूसरी सब चीजों तक सीमित रहता है। जब इस तरीके का बिल्कुल कैलकुलेटेड मूव हुआ है तो वो मूव बिना किसी बहुत बड़ी तैयारी के नहीं हुआ है, और वो बड़ी तैयारी बिना भाजपा के हो नहीं सकती थी। और एकनाथ शिंदे ने स्वयं गुवाहाटी में अपने साथियों को एड्रेस करते हुए कहा कि आप चिंता न करो, हमारे साथ देश की एक बहुत बड़ी शक्ति है खड़ी। तो उन्होंने साफ कर दिया कि जो कुछ वो कर रहे हैं उसके पीछे एक बड़ी शक्ति है, और उन्होंने सबको आश्वस्त किया और उनको आश्वस्त करने वाले दूसरे लोग भी होंगे।
अब आपको क्या लगता है कि शिवसेना सरवाइव कर पाएगी उद्धव ठाकरे के नेतृत्व में या शिवसेना खत्म हो जाएगी?
देखिए, बाल ठाकरे का जब तक नाम है तो मैं नहीं समझता कि कोई शिवसैनिक अपनी उस लीगेसी को, देखिए उसी से तो वो लोग बने हुए हैं। एक बात उद्धव ठाकरे जी ने ठीक कहा कि कोई चाय की रेहड़ी लगाता था, कोई जो है सब्जी बेचता था, कोई कुछ और आ, काम करता था। वो छोटे छोटे काम करने वाले सब लोगों को हमने संगठित किया और शिवसेना बनाई, और उस शिवसेना से आज इस मुकाम तक लोग पहुंचे। तो लोगों का जिंदगी का एक लंबा रिश्ता है शिवसेना से और बाल ठाकरे साहब से। उद्धव ठाकरे उसके हिस्सा हैं, उसके उसके ध्वजवाहक है। देखिए आप राज ठाकरे का मामला देखिए, राज ठाकरे शिष्य थे बाल ठाकरे जी के, और हम लोग भी ये समझते थे शायद यही उनके उत्तराधिकारी होंगे, लेकिन अनंतोगत्वा जब उद्धव ठाकरे की बात आई तो शिव सैनिकों ने कहा नहीं, हम जो है उद्धव ठाकरे के साथ रहेंगे, क्योंकि उनमें वो उनके अंश हैं वो बाल ठाकरे के। तो आज भी बाल ठाकरे नाम शब्द जो है किसी भी शिवसैनिक को या उनकी सोच को रखने वाले को इलेक्ट्रीफाइड करने के लिए सक्षम है। अब बाल आगे जो है उद्धव ठाकरे कैसे लड़ाई लड़ते हैं, कैसे उनके जो नजदीक कुछ लोग हैं वो इस लड़ाई को ले चलते हैं और कैसे वो बाल ठाकरे साहब के शब्द का नाम का इस्तेमाल करते हैं और उस राजनीति के दांवों को चलते हैं, उस पर डिपेंड करेगा। मगर भाजपा लूजर रहेगी, एक बात याद रखिएगा, क्योंकि आ, पहले ये कांग्रेस को गिराते थे, लोग कहते अरे भाई कांग्रेस से तो उनका बैर है। पहले किसी और पार्टी के गिराते, लोग कहते उनसे बैर है। इन्होंने अब के जो है अपने ही हिंदुत्व के ध्वजवाहक के पीठ में छुरा भोंका है, इसलिए भाजपा को इसका जवाब देना पड़ेगा। और आप मेरी बात याद रखिएगा, आप मुझसे कम राजनीति के वो नहीं है, बल्कि मुझसे कुछ ज्यादा ही हैं, क्योंकि आप सब तरीके के लोगों से मिलते हैं। मेरी इस बात को याद रखिएगा, ये आने वाले समय में एक साल के बाद जो है उनसे लोग पूछने लग जाएंगे, बशर्ते उद्धव ठाकरे ठीक तरीके से आगे कदम बढ़ाएं।
बट ये जो उद्धव ठाकरे की जो पूरी पॉलिटिक्स है वो तो बाला साहब ठाकरे की की तुलना में तो बहुत ही जेंटल पॉलिटिक्स करते हैं। <laughs> बाला साहब ठाकरे बहुत एग्रेसिव थे, बाला साहब ठाकरे बहुत आक्रामक थे, बाला साहब ठाकरे खुद मुख्यमंत्री नहीं बने थे। तो क्या उद्धव ठाकरे का खुद मुख्यमंत्री बनना ये उनके खिलाफ गया?
देखिए, वो शिंदे को बनाना चाहते थे, ये सबको मालूम है, लेकिन हमारे लिए बड़ी मुश्किल थी कि हम यदि शिवसेना का सपोर्ट कर रहे हैं या उद्धव ठाकरे उनके नेता का सपोर्ट कर रहे हैं। तो जब ये बात उनको शरद पवार जी ने कही तो उनके लिए यदि भाजपा को सबक सिखाना है जिसने उनके साथ वादा करके वादा खिलाफी की है, ये सारे शिवसैनिक समझते थे। क्या उद्धव ठाकरे उस समय यदि मुख्यमंत्री का क्लेम कर रहे थे, वो अपने लिए नहीं कर रहे थे, शिवसेना के लिए कर रहे थे, और वो शिवसैनिकों की भावना थी, इन सारे विधायक गणों की भावना थी जो आज बागी बन करके भाजपा के पाले में खड़े। तो इसलिए उद्धव ठाकरे को कि उन्होंने मुख्यमंत्री बनना स्वीकार किया, उसके लिए आ, लोग दोषी नहीं ठहराएंगे, क्योंकि परिस्थितियां ऐसी थी, यदि शिवसेना का मुख्यमंत्री बनना है तो फिर उद्धव ठाकरे ही हो सकते थे, दूसरा नहीं हो सकता था। मगर यहाँ मैं एक बात जरूर आपसे कहना चाहूंगा, जो आपने एग्रेसिव पॉलिटिक्स की बात कही, देखिए चीफ मिनिस्टर के रोल में he was a perfect chief minister. Chief minister को बड़ा एकोमोडेटिंग होना पड़ता है, चीफ मिनिस्टर को बहुत सारी सहनशीलताएं रखनी पड़ती हैं। आप जब सत्ता चलाते हैं तो आपको सब चीजें साधनी पड़ती हैं, सब समझने पड़ते हैं, सबका आदर करना पड़ता है। तो वो हमने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को देखा, अब अब एक घायल शेर को देखेंगे तो वो शेर किस तरीके से करता है। मैंने यही कहा आपसे कि लोग उनमें बाला साहब ठाकरे खोजने की कोशिश करेंगे और कितनी बुद्धिमत्ता से वो आगे अपने पत्ते चलते हैं उस पर निर्भर करेगा। यदि वो ठीक से पत्ते चले तो एक साल बाद भाजपा अपने इस एडवेंचर को जो है रिग्रेट करे, इसके लिए दुख करे।
आ, आपका आपका अलायंस कायम रहेगा जो शिवसेना के साथ और एनसीपी के साथ अलायंस कायम रहेगा?
देखिए, अभी तक तो हमारे नेतृत्व ने दोनों ने यही कहा है, लेकिन आगे देखेंगे कि उनका व्यवहार क्या है, उनकी स्थितियां क्या हैं, क्या आगे की राजनीति कहती है। हा?
क्या?
लेकिन ये निर्णय ये निर्णय आप जानते हैं, अलायंस में कोई एक व्यक्ति जो टीवी के सामने बैठा हुआ है तो वो नहीं करता। कांग्रेस के अंदर इसका निर्णय जो है पार्टी करेगी, लीडरशिप करेगी।
बट लेकिन एक एक सवाल यहाँ पे ये उठता है कि जिस महाराष्ट्र के अंदर आपने लगातार पंद्रह साल शासन किया था एनसीपी के साथ मिलके, वहां पे अब कांग्रेस पार्टी नंबर तीन की पार्टी पार्टी बन के रह गई है, और जो अलायंस था उस अलायंस में भी आप तीसरे नंबर की पार्टी थे। क्या आपको नहीं लगता कि अलायंस पॉलिटिक्स करने से कांग्रेस पार्टी का जो जनाधार है वो महाराष्ट्र के अंदर सीमित होता जा रहा है और वो कमजोर होती जा रही?
देखिए, हमसे कुछ क्लासेस ऐसे थे जो निकल गए थे, जो हमारे से जिनको भाजपा ने छीन लिया था, जिसके कारण हमसे हम कमजोर हो गए थे। कुछ एनसीपी के कारण कमजोर हुए थे, लेकिन कुछ वो क्लासेस चले गए थे और विशेष तौर पर ओबीसी के कुछ क्लासेस चले गए थे। जो हमारे नए पीसीसी अध्यक्ष हैं, उनकी उन्होंने जो है जो सोशल इंजीनियरिंग की है, मैं समझता हूँ वो इंजीनियरिंग हमको जो है नंबर एक की चॉइस में लेकर के आई।
क्या एकला एकला चलो रे का काम नहीं करना चाहिए महाराष्ट्र के अंदर?
देखिए, मैंने कहा ना कि इन सारी परिस्थितियों पर आज क्या वहाँ घटित होता है उसके बाद आ, हम कोई जल्दबाजी में सब चीज़ों पर नहीं होंगे और पार्टी जो है सारी चीज़ों पर विचार करेगी। देखिए, आप आ, कोई आ, संकट में आ गया तो ऐसा नहीं है, हमारी पार्टी एक बहुत जिम्मेदार पार्टी है। हम यदि समर्थन का निर्णय लेते हैं तब भी बहुत सोच विचार करके करते हैं, और यदि हम कोई और अन्यथा भी निर्णय लेते हैं तो बहुत सोच विचार करके करेंगे। और आप आ, को लगेगा कम से कम आप जैसा जो गंभीर पत्रकारिता करते हैं उन लोगों को लगेगा कि कांग्रेस ने जो निर्णय किया है वो सूझबूझ के साथ किया है।
बट हरीश जी, आज की तारीख में लोग ये कहते हैं कांग्रेस पार्टी जो है उसका जो आला कमान बहुत कमजोर हो गया है। कांग्रेस पार्टी जो है जिस तरीके से देश के अंदर समस्याएं बढ़ती जा रही हैं, चाहे वो बेरोजगारी का सवाल हो, चाहे महंगाई का सवाल हो, चाहे अर्थव्यवस्था का सवाल हो, चाहे सामाजिक सौहार्द के बिगड़ने का सवाल हो, कांग्रेस पार्टी को जिस तरीके से मूव करना चाहिए उस तरीके से मूव नहीं कर पा रही है, और यही कारण है कांग्रेस का जनाधार पूरे देश के अंदर कम होता जा रहा है। आप सहमत है इस बात से?
आप मुझको इतनी गंभीर और चुटीली बात आपने कही है, उसका जवाब देने के लिए तीन चार मिनट दीजिए।
प्लीज़।
हमने 1984 से जब हमने 21वीं सदी के भारत बनाने की बात कही और विशेष तौर पर जो है कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और दूसरे तरीके के आर्थिक सामाजिक सुधारों के जरिए, जिसमें पंचायती राज से लेकर के युवाओं को वोट की उम्र घटाने तक बहुत सारी बातें हैं जो राजीव जी के नेतृत्व में हमने 21वीं सदी के भारत का नक्शा बनाया। वहां से आगे बढ़ते हुए जब हमने अर्थव्यवस्था को अपना उसके सुधार के लिए बहुत सारे उपाय किए और कालांतर में यूपीए वन और यूपीए टू में हमने जो कुछ गेन थे उन सारे गेनों को गरीब तबके को, जिसके लिए भारत खड़ा है, भारत का लोकतंत्र खड़ा है, उस तक पहुंचे, उसके लिए निर्णय लिए, जिसमें कई तरीके के अधिकार, जिसमें संवाद का अधिकार से लेकर के शिक्षा का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, काम का अधिकार, भोजन का अधिकार, वनाधिकार आदि अधिकारी अधिकार सब चीजें जो है, जिससे बड़ा भारी सामाजिक परिवर्तन आया। आप अंदाज लगाइए, ये एक इतिहास है जिसको हम गर्व के साथ याद करना चाहेंगे कि हमने 10 साल के अंदर 14 से लेकर के 16 करोड़ लोगों को गरीबी की रेखा से बाहर निकाला और करीब 36 करोड़ लोगों को जो निम्न आय वर्ग के लोग थे और जो केवल गरीबी की रेखा से ऊपर आए थे, उनको हम मध्यम वर्ग के नजदीक तक लाए और जो मध्यम वर्ग था उसको एक सशक्त मध्यम वर्ग में बदलने का काम किया, जिससे जिससे हम ये कहने की स्थिति में आए कि हम आगे भारत जो है तीन ट्रिलियन की इकोनॉमी बनेगा, ये डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने कहा था।
जी।
तो ये ये सब चीजों पर हमारा फोकस बना रहा। हम एक बात भूल गए कि कोई कुशल कारीगर जो कई बार मात खा चुका है कांग्रेस की चालों से, जो गांधी की चालों से भी मात खाया, नेहरू की चालों से भी मात खाया, इंदिरा गांधी जी की चालों से भी मात खाया, वो जो है कहीं कहीं कुछ बुन रहा है। हमारा नाम था इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। हमने हमेशा भारतीयता को भी सामने रखा, उसको भी हमने एक उज्जवल पक्ष की तरीके से प्रचारित किया। हमने राष्ट्रवाद को भी, हमने उसको भी मजबूती के साथ हाईलाइट करने का काम किया। लेकिन हम आर्थिक रूप से भारत मजबूत बने, एक महाशक्ति बने, इस इस दौड़ में, इस तरीके के कठिन परिश्रम करने में हम कहीं न कहीं पर भारतीयता और राष्ट्रवाद का जो वो था हमारा हमारा प्लैंक था उसको दूसरों को चोरने दिए, उन्होंने चोरी कर ली। अब ये अलग बात है कि उन्होंने जो भारतीयता थी उनकी भारतीयता भी कैसी है ये मुझको कुछ बताने की जरूरत नहीं है, वो भारतीयता है ही नहीं, वो तो भारत टुकड़े टुकड़ों का भारत की सोच है उनकी जो है।
जी।
उसी तरीके से उन उनका जो राष्ट्रवाद है वो राष्ट्रवाद जो है <laughs> वो, वो तो वही राष्ट्रवाद है जो अपने हेडक्वार्टर में कभी तिरंगा नहीं फहराता था, वो तिरंगे की सोच का राष्ट्रवाद नहीं है, इसीलिए उन्होंने अपना झंडा भी दुरंगा रखा हुआ है। तो इसलिए आशुतोष जी, हम देश बनाने और 21वीं सदी का भारत बनाने में लगे रहे और यहाँ से जो राजनीतिक वर्क था वो थोड़ा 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 हमारा कमजोर होता गया और उन्होंने चालाकी से एक गुजरात मॉडल सामने रखा और गुजरात मॉडल ने 2014 में कहा 15 लाख हर खाते में, 2 करोड़ नौकरियां, किसानों की आमदनी दुगनी, इतने बड़े सब्ज बाग दिखाए। उन सब्ज बागों में हमारा जो है 14 करोड़ गरीबों को गरीबी की रेखा से ऊपर लाने का जो चमत्कार था वो छुप गया। और उसके बाद उन्होंने कुछ हर चीज में हिंदुत्व, हर चीज में हिंदू मुसलमान, कुछ इस तरीके की चीजें ले आई। अब खाते पीते लोगों का शौक कुछ दूसरे तरीके का हो जाता है। अब वो गरीब भारत तो है नहीं, आज का भारत जो है संघर्षशील भारत है।
जी।
तो उस भारत में के लिए उन्होंने कुछ ड्राइंग रूम के मसौदे तैयार कर दिए और फिर ये जो टीवी चैनल हैं, दूसरे हैं, पत्रकारिता है, आज अब वो खोजी पत्रकारिता नहीं रही, वो चुटीली पत्रकारिता नहीं रही, वो सब चीजें नहीं रही। उन्होंने सब चीजों को, जो मीडिया था, दूसरी चीजें थी, उसको एक प्रकार से कैप्टिव बना लिया और उसके जरिए, प्रचार तंत्र के जरिए हर किसी के दिल दिमाग में जो है ऐसा भर दिया। कांग्रेस उससे लड़ने की आदि नहीं रही। पुराने कभी लड़े थे हमारे बुजुर्ग उससे और अंग्रेजों से एक साथ लड़े थे, लेकिन अब हम हम उसको रीडिस्कवर कर रहे हैं अपनी उस ताकत को जो है। उदयपुर में हमने उस पर चिंतन किया और उस चिंतन के बाद जो है हम ऐसे सारे सामाजिक संगठनों के साथ अपने को फिर से अलाइन कर रहे हैं जिनसे हमारा समझ टूट गई थी। हम नए, हम फिर से जो है उन चीजों की तरफ जा रहे हैं जो हमारी स्वाभाविक प्रक्रिया का अंग था। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्वाभाविक प्रक्रियाएं थी, उनकी तरफ जा रहे हैं।
जी।
इसीलिए जो है हमने दो मैसिव कार्यक्रम लिए हैं। एक है 75 किलोमीटर 9 अगस्त से भारत छोड़ो के दिन से 15 अगस्त तक हम तिरंगा झंडा लेकर के गांव-गांव में घूमेंगे। और दूसरा जो भारत जोड़ो है, ये एक बहुत महत्वाकांक्षी चुनौतीपूर्ण नारा है, चुनौतीपूर्ण बात है। इसलिए ये जो ईडी वाला हो रहा है या दूसरा हो रहा है, ये सारी चीजें इसीलिए तो हो रही हैं कि कांग्रेस को भारत जोड़ो से घबराई हुई सत्ता जो है हमारा राजनीतिक मुकाबला करने के बजाय अब अपने सारे शस्त्र अस्त्रों के साथ मुकाबला करना चाह रही है।
बट हरीश जी
लेकिन हम लड़ेंगे, हम लड़ेंगे, हम लड़ेंगे।
जी हरीश जी, आपने आप आपने कम से कम ये आ, आपने कम से कम एक बात ये एडमिट किया कि कांग्रेस पार्टी को जो राजनीतिक काम जी
कांग्रेस कांग्रेस आशुतोष जी, आशुतोष जी एक सेकंड, कांग्रेस अकेले हमारी आवश्यकता नहीं, इस देश की भी तो आवश्यकता है, इस संवैधानिक लोकतंत्र की भी तो आवश्यकता है।
हाँ प्लीज
ये हमारे वास्तविक अर्थों में जो गणतंत्रात्मक राष्ट्र है उसकी भी तो आवश्यकता है, ये बहुलवादी हिंदुस्तान की भी तो आवश्यकता है। जिस रूप में हमको आजादी के लोगों ने हिंदुस्तान सौंपा है उस रूप में हिंदुस्तान रह जाए उसकी भी तो आवश्यकता है।
जी।
इसलिए हम करेंगे, हम लोग, ऐसा नहीं है हम लोग चुनौती
बट हरीश जी, सवाल आज की तारीख में लोग सवाल ये करते हैं कि मुद्दे इतने सारे और कांग्रेस पार्टी लीड नहीं कर पा रही है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी में कोई फुल टाइम लीडर नहीं आज की तारीख में। सोनिया जी जो है वो इंटरिम इंटरिम प्रेसिडेंट है, वो बीमार रहती है।
नहीं, नहीं,
राहुल गांधी जो है वो पार्टी के अध्यक्ष बनना नहीं चाहते हैं और पार्टी अध्यक्ष चुन नहीं पाई 2019 उन्नीस के बाद से।
ये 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 अन्याय,
तो लोग ये कहते हैं कि देश तैयार है और देश भारतीय जनता पार्टी से लड़ना चाहता है जो है, लेकिन कांग्रेस पार्टी तैयार नहीं है इतने मुद्दों के बावजूद भी।
ये ये अन्याय आप जैसा विश्लेषक हमारे साथ नहीं करेगा कि हमारी फुल टाइम लीडरशिप। सत्यता यह है कि जिन हालात में सोनिया जी जिम्मेदारी को उठा रही हैं, कभी-कभी हमको बहुत तक, तकलीफ होती है। हरी साहब, मैं गर्दन टूटने के बाद इस स्थिति में नहीं था कि राजनीति में सक्रिय रहता, तो 19 दिन के कोरोना के बाद तो बिल्कुल नहीं था, लेकिन हम लोग अपनी प्राण लगा रहे हैं। राहुल गांधी जो है बहुत गंभीरता से, मैंने ये किसी उनकी उम्र के व्यक्ति को इतनी गंभीरता से राजनीति को लेते और काम करते नहीं देखा है, वो हैं। प्रियंका जी ने जिस तरीके से एजेंडा सेट करने का काम किया उत्तर प्रदेश के अंदर, ये अलग बात है। कभी-कभी स्थितियां आती हैं और ऐसी स्थितियां हर राजनीतिक दल के जीवन में आती हैं, और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि 2024 के बाद हम परिस्थितियों को बदल सकेंगे और एजेंडा आप राहुल गांधी जी के साथ कम से कम आप अन्याय मत करिए। इस देश के सामने जितनी बातों का आपने जिक्र किया, जिनको आपने कहा कि ये सारे सवाल इंतजार कर रहे हैं कांग्रेस का, इन सवालों को बलपूर्वक ताकत के साथ, शिद्दत के साथ उठाने का काम राहुल गांधी करते रहे हैं।
जीएसटी के खिलाफ किसने आवाज़ उठाई?
हरीश जी हरीश जी माफ़ करिएगा, ये ये सवाल महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं इस सवाल को
नोटबंदी के नोटबंदी पर किसने चुनौती दी? एमएसएमई की बर्बादी पर किसने बातें की? अर्थव्यवस्था के बर्बादी पर किसने बातें की? बेरोजगारी पर संघर्ष को आगे बढ़ाने का आह्वान और आपने बेरोजगारों की देश के अंदर फौज खड़ी कर दी है, उस बात को बराबर कौन कह रहा है सत्ता की आँखों में आँखें डाल करके? और ये आप जैसे देखिए तो सही, कोरोना में सरकार की विफलता में जब जब जी
हरीश जी आप आप बहुत ही बहुत ही सीजन्ड आपका बहुत अनुभव है, आप बहुत सीजन पॉलिटिशियन है, लेकिन एक सवाल जो अभी तक अनुत्तरित है, ये सच है कि राहुल गांधी ने बहुत सारे मुद्दे उठाए, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन लोग कहते हैं कि वो ट्विटर पर सवाल उठाते हैं। कांग्रेस पार्टी सड़क पर तब उतरी जब राहुल गांधी को एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने अपने पास खींचा। कांग्रेस पार्टी बेरोजगारी के मसले में सड़कों पर आंदोलन करती हुई नहीं दिखाई पड़ी। यह आरोप लगता है कि भाई पार्टी तो ट्विटर पर सिमट के रह गई है, जब तक सड़क पर नहीं उतरेंगे तब तक कांग्रेस पार्टी कैसे लोगों के इमेजिनेशन को कैप्चर करेगी।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने, कहीं कमी रह गई होगी, हम उस कमी को दूर करेंगे। हम तो चाहेंगे कि हमको घसीटें, हम चाहेंगे हम पर जो अहंकार की लाठी है वो हम पर बरसे, लेकिन ऐसा भी नहीं है एक बार की आप देखिए हाथरस के अंदर अत्याचार होता है एक बेटी के ऊपर, लड़ने के लिए कौन गया? राहुल गांधी, प्रियंका गांधी। किसानों के ऊपर आप किसानों की लड़ाई को देखिए, ये तो बाद में हमने टैक्टिकली छोड़ दी, लेकिन पंजाब में जो है तीन दिन का, मैं उस समय वहाँ का प्रभारी था, हमने ये सब ऑर्गेनाइज किया था, तीन दिन का ट्रैक्टर यात्रा जो है राहुल गांधी जी ने निकाली, उसी के बाद तो सारे किसान संगठन कुलबुलाए और किसान कानूनों को चुनौती दी और वो वापस लेने पड़े जो है, लेकिन उसका उसका श्रेय राहुल जी नहीं ले सके, ये अलग बात है, ये हमारी कमी रही। लेकिन उसके अलावा जो है आप सीतापुर, लखीमपुर खीरी में जो कुछ हुआ, किस तरीके से उन्होंने लड़ाई लड़ी, और भी बहुत सारी लड़ाइयाँ हैं जिनको उन्होंने लड़ा है। और लेकिन आपके कहे को मैं एक संसदीय लोकतंत्र और संवैधानिक लोकतंत्र के एक सेवक की का सुझाव समझता हूं, जो आपने कहा कि जितना अपेक्षा है उतना आप नहीं कर रहे हैं, हम करेंगे, हम सुधारेंगे। और ये भारत जोड़ो हमारे हमारे उसी इंटेंट को बताता है।
बट हरीश जी, मैं मैं एक सवाल
और जहां तक ट्वीट है, ये ट्विटर है, अब ये ट्विटर ने ही आपने ट्विटरबाज को, सबसे बड़े ट्विटरबाज को आपने प्रधानमंत्री बना दिया, हमको आप विपक्ष का दर्जा भी नहीं देना चाहते हैं।
मैं एक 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 चिंता बहुत सारे लोगों के मन में है, खासतौर पे जिस तरीके से शिवसेना में बगावत हुई है। कुछ लोग कहते हैं कि ऐसा ना कांग्रेस पार्टी में कोई एकनाथ शिंदे खड़ा हो जाए।
नहीं नहीं, देखिए एक बात है, कांग्रेस को जो नहीं समझता वो इस भूल में रहता है कि मैं कांग्रेस हूँ, और वो मैं तो चला जाता है, कांग्रेस तो अपनी जगह पर रह जाती है। आप देखिए इतने सालों में कितने मैं चले गए। कई लोग जब हमसे कहते हैं, सवाल करते हैं कि भाई तुम कहाँ पर खड़े हो, क्या है, ये है वो है, तो मैंने कहा कुछ अंतर नहीं पड़ना है, कांग्रेस में है तो दिखाई देते हैं, और जिस दिन केवल मैं रह जाएंगे, अलग होंगे, तो कुछ दिन, कुछ दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। तो हमारे दोस्तों को भी इस बात को समझना चाहिए, ये कुछ दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है जो गए हैं, इसलिए कुछ होने वाला नहीं है। देखिए कांग्रेस के अंदर आपके पास पद हो या ना हो, यदि आपकी आवाज है और आपकी पार्टी के साथ काम है तो आपकी बात सुनी जाएगी और आप निर्भीकता से कह सकते हैं। HARISH RAWAT बहुत सारी चीजें कहता है और निर्भीकता से कहता है, कभी सवाल नहीं उठता है। क्या मैं ऐसा किसी और पार्टी में कह सकता हूं? किसी और पार्टी में, लोकतंत्र के नाम पर बनी हुई बहुत सारी पार्टियां हैं, बहुत सारे आउटलेट हैं, क्या कह सकता हूं? आज ये बता दीजिए, हम मेरे कुछ छोटे भाई दोस्त जो चले गए इधर उधर, उनसे जरा पूछ के देखिएगा कि भाजपा में जो चले गए वहां दोयम दर्जे के हैं, जो भी हैं। यदि कोई मंत्री भी है तो भी दोयम दर्जे का है, कोई मुख्यमंत्री है तो भी दोयम दर्जे का है, रोज उसको अपनी वफादारी सिद्ध करनी पड़ती है। तो भैया कांग्रेस के अंदर कांग्रेस है, पद है नहीं है, तो ये मेरी समझ से जो बात मैं कह रहा हूं, मेरे बहुत सारे दोस्त सुनेंगे आपके माध्यम से और मेरी इस बात की सराहना करेंगे।
आपसे आपसे आखिरी सवाल, आपसे आखिरी सवाल, क्या राहुल गांधी जी पा, पार्टी के प्रेसिडेंट दोबारा बनेंगे?
जी, बनना चाहिए। हाँ, मैं, मैं करीब अब चौहत्तर पचहत्तर साल का व्यक्ति हूँ और मैं कह रहा हूँ बनना चाहिए। और मैं उन, उन, उन्होंने एक अकाउंटेबिलिटी का जो नया सिद्धांत प्रतिपादित किया, उसकी कद्र करते हुए, सारी चीजों की कद्र करते हुए भी आ, मुझे अच्छा नहीं लगा था, किसी को भी अच्छा नहीं लगा जब उन्होंने अध्यक्ष पद छोड़ा। हम सबका आग्रह, सब, सबका ए, एक, एक मुश्त आग्रह ठुकराया, वो भी हमको अच्छा नहीं लगा।
अगर अगर वो इंसिस्ट कर रहे हैं कि मैं नहीं बनना चाहता,
लेकिन, लेकिन हम एक बात जानते हैं कि इन सारी बातों के बावजूद भी हम इस संतोष के साथ दुनिया से जाना चाहेंगे कि हमने देश को एक सशक्त नेतृत्व दिया और राहुल गांधी के रूप में, इसलिए हम चाहते हैं राहुल गांधी जी अध्यक्ष बने और जो है, और उनको अध्यक्ष पद, वो अध्यक्ष बनेंगे और उसको, उनको स्वीकार करना चाहिए। और फिर एक बात बताओ, जो डीएनए अंग्रेजों से नहीं डरा, जो डीएनए जो है आतंकियों से नहीं डरा है, वो कैसे कह सकता है कि आज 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 तो अंदाज लगाएंगे, जब वो ना कह देंगे लोग कहेंगे भाई आप चुनौती, हाँ, तो ये चुनौती ललकार रही है राहुल गांधी को कि राहुल जी तुम इंदिरा गांधी के पोते हो और जो है आ, रा, राजीव गांधी जी के बेटे हो, और सोनिया गांधी जिन्होंने क्या स्वार्थ था उनका, लेकिन चुनौती को अपने हाथ में लिया और कांग्रेस को सत्ता में वापस लाई। तो आप चुनौती को उनको हाथ में लेना पड़ेगा और पार्टी का नेतृत्व तो संभालना पड़ेगा।
बट हरीश जी, आखिरी सवाल, कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष नेहरू गांधी परिवार के बाहर क्यों नहीं हो सकता है? क्यों जरूरी कि राहुल गांधी बने, प्रियंका गांधी बने, सोनिया गांधी बने?
अब ए, एक काम कर दीजिएगा, HARISH RAWAT का नाम जरा सा आप बॉम्बे में किसी कोने में अनाउंस करिएगा तो कि HARISH RAWAT यहाँ भाषण देंगे, कितने लोग आएंगे? लखीमपुर में कोई कहे कितने लोग आएंगे? दिल्ली के जो है आ, किसी कोने में अनाउंस कर दीजिए कितने लोग आएंगे HARISH RAWAT के नाम पर। अब हम लोग अपना देखिए, हमको हम लोग अपने को उस मोड में नहीं ला पाए, ये हमारी कमी हो सकती है। लेकिन आप ए, एक बात बताइए, जिसके पास एक हुंडी हो, नाम की, पीछे के इतिहास की सारी चीजें हों और जिनके नाम पर हजारों लोगों को जोड़ा जा सकता है, तो भाई अब हम ऐसे ऐसा व्यक्ति हमारे पास हो और हम उसका फायदा नहीं उठा पा रहे, तो ये सवाल केवल राहुल गांधी या नेहरू परिवार से क्यों पूछा जाए? ये HARISH RAWAT से पूछा जाना चाहिए, मल्लिकार्जुन खड़गे जी से पूछा जाना चाहिए, गुलाम नबी साहब से पूछा जाना चाहिए और दूसरे लोगों से पूछा जाना चाहिए जो बरसों बरसों मंत्री रहे हैं, वो रहे हैं। भाई आखिर आप लोगों ने, सब लोगों ने अपने ऊपर, अपने में यह आकर्षण पैदा क्यों नहीं किया? ये सर, ये तो, ये, ये तो बातें हैं ना। यदि उत्तराखंड के अंदर मैं अपने में आकर्षण पैदा नहीं करूंगा और कोई दूसरे व्यक्ति में है प्रतिभा और उसके नाम पर लोग जुड़ सकते हैं, मैं, मैं कहूंगा अरे भाई मेरा नंबर तो आता ही नहीं है, तो ये, ये सब बातें, ये भाव नहीं चले, ये भाव नहीं चलेगा। और सौभाग्य से कांग्रेस में ऐसा भाव किसी का है भी नहीं। ये सवाल कांग्रेस के अंदर का नहीं है, ये सवाल अलाइन सवाल है। जो वो ताकतें हैं जो कांग्रेस को कमजोर करना चाहती हैं, वो ताकतें उठाती हैं, क्योंकि वो ताकतें जानती हैं कि नेहरू गांधी परिवार के साथ, उस इतिहास के साथ खड़ी कांग्रेस को कोई नहीं मार सकता। वो समझते हैं जैसे हमने और पार्टियों को पिद्दी बना दिया है, उनको चूरमा बना दिया है, वैसे ही कांग्रेस का चूरमा बना, कांग्रेस को भी हो जाएगी, उसका चूरमा बना देंगे।
जी
तो इसलिए ASHUTOSH जी, हम कम से कम कुछ विचारशील लोगों से यह अपेक्षा करेंगे कि इस चुनौतीपूर्ण समय में जो है they should come forward and उनको राहुल गांधी जी के साथ खड़ा होना चाहिए।
HARISH RAWAT जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बेबाकी से बात करेंगे। Thank you so much sir.
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।